Hello friends, मैं ज्योति स्वागत करती हूँ आप सभी का आप सबके अपने चैनल jyotimaking में। तो आज मैं आप सभी को दो कलर का sweater ka design बताने वाली हूँ, जो आप किसी भी cardigan पर अप्लाई कर सकते हैं। तो आज मैं आप सभी को दो कलर में बहुत ही सुंदर और बहुत ही प्यारा सा sweater ka design बताने वाली हूँ। यहाँ मैं कुछ इस तरीके से बना ली हूँ और इसमें मैं दो सिलाई उल्टा सीधा करके बना ली हूँ। आप जिस cardigan पर अप्लाई करना चाहते हैं उसमें पहले बॉर्डर बना लीजिए, उसके बाद दो सिलाई उल्टा सीधा इस तरीके से आप बना लीजिए, उसके बाद ये डिजाइनिंग बनाना स्टार्टिंग कीजिए। यहाँ मैं इस कलर के ऊन से डिजाइन बना रही हूँ, तो आपको जो भी कलर पसंद हो उस कलर से आप बना सकते हैं। और ये डिजाइनिंग जो है सीधी साइड से स्टार्टिंग किया जाता है, तो यहाँ मैं सीधी साइड से स्टार्टिंग करती हूँ। फर्स्ट फंदे को क्या करना है, इस तरीके से सीधा बना लेना है। तो इसे मैं इस तरीके से सीधा बना लेती हूँ और यहाँ मैं गांठ लगा देती हूँ। यहाँ मैं गांठ लगाती हूँ और उसके बाद क्या करना है, एक और ये एक, दो फंदे, दो फंदे के बाद इस बीच में इस तरीके से सिलाई को डालना है और इस धागे को इस तरीके से यहाँ निकाल लेना है। तो निकाल ली हूँ और इस, इस दोनों फंदे को सीधा बना लेना है। इस दोनों फंदे फंदों को मैं यहाँ सीधा बना ली हूँ। उसके बाद फिर एक और ये एक, दो फंदे के बीच में इस तरीके से सिलाई को डालना है और फंदे निकाल लेना है और दोनों फंदे को सीधा बना लेना है। तो इसे मैं सीधा बना लेती हूँ। फिर इसी तरीके से रिपीट करते जाना है। दो फंदे के बीच में इस तरीके से सिलाई को डालना है और फंदे निकाल लेना है और दोनों फंदे को सीधा बना देना है। ये दोनों फंदे को मैं यहाँ सीधा बना लेती हूँ। फिर दो फंदे के बीच में सिलाई को डालना है और फंदे निकाल लेना है। ये थोड़ा क्या करना है, लूज फंदा निकालना है, जिससे क्या होगा, ये डिजाइन अच्छी तरह से निखरेगा। फिर दोनों फंदे को सीधा बना लेना है। ये दोनों फंदे को मैं सीधा बना लेती हूँ। इसी तरीके से सीधी साइड से पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेना है। ये फर्स्ट रो है तो ये फर्स्ट रो को मैं इसी तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ, पूरी सिलाई इसी तरीके से बना करके। यहाँ मैं फर्स्ट सिलाई कंप्लीट कर चुकी हूँ और उल्टी साइड से सेकंड सिलाई में आ चुकी हूँ। तो सेकंड सिलाई में क्या करना है, फर्स्ट फंदे को ऐसे ही निकाल लेना है। उसके बाद देखिए ये फंदा मैं ली थी, तो ये फंदा वाला है और ये दो फंदे को सीधा बनाई थी, तो एक फंदे को उल्टा इस तरीके से बना लेना है। और ये एक फंदा और ये फंदा जो मैं यहाँ ली थी एक्स्ट्रा, ये देखिए ये जो मैं यहाँ फंदा ली थी, इस दोनों को एक कर देना है। फिर यहाँ एक फंदा उल्टा बना लेना है और ये एक फंदे को और ये फंदे वाले को दोनों को यहाँ एक कर देना है उल्टी साइड से सेकेंड सिलाई में। इसी तरीके से पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेना है। एक फंदे को उल्टा और दो फंदे को एक कर लेना है सेकेंड सिलाई में। इसी तरीके से मैं पूरी सिलाई उल्टी साइड से कंप्लीट कर लेती हूँ।
अब यहाँ सेकेंड सिलाई मैं यहाँ कंप्लीट कर चुकी हूँ उल्टी साइड से। अब मैं यहाँ सीधी साइड आ चुकी हूँ थर्ड सिलाई में। तो थर्ड सिलाई में क्या करना है, पूरे फंदे को इसी कलर के धागे से सीधा बना लेना है। तो ये मैं ए टू जेड फंदे को इस तरीके से सीधा बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ थर्ड सिलाई में सीधी साइड से। तो ये मैं पूरी सिलाई इसी तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ थर्ड सिलाई को। ये मैं यहाँ थर्ड सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट कर चुकी हूँ और ये मैं उल्टी साइड से चौथी सिलाई में आ चुकी हूँ। तो चौथी सिलाई में क्या करना है, ये साइड वाले फंदे को आप ऐसे ही निकाल लीजिए या उल्टा बना दीजिए। उसके बाद टोटल फंदे को उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेना है। ये मैं चौथी सिलाई उल्टी साइड से टोटल फंदे को उल्टा बना के इस तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ। यहाँ मैं चार सिलाई कंप्लीट कर चुकी हूँ और ये देखिए एक डिजाइन यहाँ बन के तैयार हो चुका है। ये चौथी सिलाई में कंप्लीट हो जाता है। ये चार सिलाइयों का खूबसूरत सा डिजाइन है। उसके बाद यहाँ पांचवी सिलाई में क्या करना है, इस धागे को छोड़ देना है और नीचे में ये दूसरा कलर का जो धागा है इससे साइड वाले फंदे को सीधा बना लेना है। तो ये मैं साइड वाले फंदे को सीधा बना ली हूँ। उसके बाद फिर जिस तरीके से मैं फर्स्ट सिलाई में की थी उसी तरीके से करना है। दो फंदे के बाद सिलाई डालना है, एक फंदा निकाल लेना है और दोनों फंदे को सीधा बना लेना है। इसी तरीके से बार-बार रिपीट करते जाना है। जब भी आप ये फंदा निकाले तो ये लूज करके निकाले, ढीला करके निकाले, इससे क्या होगा, डिजाइन अच्छा लगेगा देखने में। और ये दोनों फंदे को सीधा बना लेना है। बस इसी तरीके से ये देखिए एक डिजाइन यहाँ बन के कंप्लीट हो चुका है। ये चार सिलाइयों का डिजाइन है। इसी चार सिलाई को बार-बार रिपीट करते जाना है, कलर को चेंजिंग कर करके। तो आप भी इसी तरीके से ये चार सिलाइयों को बार-बार रिपीट करते जाइए और कलर को चेंज करते जाइए। तो दोस्तों यदि आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा हो और बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। यदि कोई नए हैं और पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन दबाइए, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।